दोस्तों वेक्यूम एसिस्टेट डिलेवरी के बारे में समझेंगी क्या होता यह क्यों करना पड़ती और कब नहीं किया जाता सब कुछ जानेंगे इसके बारे में वीडियो को पूरा देखना पूरी यंकारे के लिए सुरू करते हैं दोस्तों आपने थ्री डेट मूविम द की महला जो है नॉर्मल डिलेवरी करा सकती है लेकिन कोई प्रॉडम आ रही है कि बाहर नहीं आ पा रहा है महला इतना प्रेशर नहीं बना पा रही है कि बच्चा बाहर आ जाए ताकत नहीं लगा पा रही है धकेल नहीं पा रही है पुश नहीं कर पा रही है तब उस इस्त तो कपसण पॉंप की तरह काम करती है कप होता है एक मैट्लिक भेया था रिक प्लास्टिक कविया था दो तरह कप होता तौ जो भी परस्तित होता है यूसे वह करते हैं और कप को जो है बेजाइना के मूह पर ओपनिंग पर लगा के बच्चे की जो सिर्षट है उसको कीच जा जाए लोकल एनस्टीश दिया जाए ताकि उसको किसी तरह की प्रॉडम ना आए अब यह जो आसेस्टेट वैक्यूम आसेस्टेट डिलेवरी है यह क्या होता है सिजेरियन को रोग देती है कई बारी कि भाई कई बार डिलेवरी होने में कुछ कॉम्प्लिकेशन आ रहे हैं सा सरजरी के द्वार बच्चे को बाहर निकालना तो यह चीज हो गई तो वैक्यूम आसेस्टेट डिलेवरी भी बहुत ज्यादा यूज की जाती है पहले नॉर्मल की कोशिश करता है डॉक्टर नॉर्मल नहीं हो पाती है लगता है कि जो है बच्चा नीचे आ चुका है और क यह जाल के पास अगया उसका बिल्कुल तो क्या करते हcciónं फिर नहीं निकल पारा था तब वैक्यूम का expired करते हैं एकर अब करते हैं यह जो महिला की डिलेवरी पूरी होती है मतलब डिलेवरी को जो फिरेड होता है वह पूरा होता है मतलब कि नौ मैने पूरे होते हैं तब क कट रखते हैं तिक दूसी बात कब नहीं किया है सबता जब प्रेग्रेंशी जो है 35-34 हफते से कम किये मतलब की प्रमेच और वर्त है तब बिल्कुल नहीं करते हैं बच्चे के अंदर को कि यूज नहीं करसकते हैं बैक्व क यूज नहीं कर सकते बच्चे का लास बत् लेड़ बहुत जरूरी है जो अख्रम शुमते बच्चा दानी का मुऔ नहीं खुला तो उसमें खुलना ज़रूरी है बस यह कि बच्चा, आसकता है लेकिन महिला जो पुश नहीं कर पार ताकत होता है कि कोई दिक्कत नहीं सब बढ़ियां रहता है इसमें सो नेक्स टाइम जब भी आपको लगता है नॉर्मल डेलिवरी के पूरे चांस है लेकिन वहला ताकत नहीं लगा पारे तो फिर बैक्यूम अस्ट्रेट एक आप्शन होता है फिर भी नहीं हो पारा तो फिर सेजर फार्मसिस्ट जो दता है आपको दवाईयों भीमारियों और मेडिकल साइन्स की नॉलेज चो मिलता हम अगले वीडियो में जय हिन वन दे मात्रा मात्रा